हेलो गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल का चॉप अन कुक आज हमने बनाया है बिना तंदूर के चाप अफगानी वह भी घर पे बहुत आराम से तो अगर आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें तो आएए समय ने बरबाद करते और सीथा चलते इस मज़दार चाप अफगानी को बनाने के प्रोसेस में सबसे पहले मैंने पैन में रखा हुआ है तेल को गरम करने के लिए और यहां देखिए मेरे पास चाप हैं लगबग यह अच्छी जो है गोल्डन ब्राउन ना होता है तो हमारी चाप फ्राय हो रही है तब तक हम मैरीनेशन प्रिपेर करेंगी तेकि यहां ले ले आप एक बोल अब इसमें सबसे पहले मैं आट करूंगी लगबग आधे कबसे थोड़ा सकम दहीं क्योंकि चाप जो है मैंने आपको यह हंकडन ही यूज करना है आपको नॉर्मल जो रहनी म might साथ सथ जो होता है विद्स दंशे ओए को दाई टेबल स्पून फ्रेश क्रीम साथ में जाएगा अद्रग और लहसुन का पेस्ट और इसमें अब हम डालेंगे लगभग आधा टेबल स्पून मस्टर्ड ओयल तो अब पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब मैं इसमें डालूँगी स्वाद के नोसा नमक आधा टीस्पून चाट मसाला हाफ टीस्पून चिकन मसाला अगर आपके पास आप डाले आप अदरवाइस अबोइड कर सकते हैं हाफ टीस्पून गरम मसाला वन फोर्थ टीस्पून ब्लैक पेपर वन टीस्पून धनिया पाउडर और यह लगबग एक टीस्पून के आसपास कसूरी में थी और इसे भी अब अच्छे से हम एक बार मिक्स करेंगे देखे सबी मसालों को मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया और मैरी नेशन हमारी तयार होगी और दूसी तरफ चाप भी हमारी फ्राई होगी है देखे चाप को मैंने निकाल लिया हलका सा थंडा भी होगे और देखे कितनी करारी होगी है यह उपर से टिक है तो अब हम इसे कट कर लेगे अंदर से पूरी ख़ुछ गई है और उपर से एक दम क्रिस्प हो गई है इसे काट के फ्राई है इसलिए कि अगर क्रिस्प जाता है कि अगर कट के में कल दूस्यवान चाप relativ निक मिलत्यान पत विया जाती है और शाय जाती ही ना तो क्या है अब कॉर्नर्स जो है उसे मेरिनेशन अंदर जाएगी और यह उपर बिल्कुल एकदम क्रिस्प इसकी सर्फिस रहेगी तो सारी चाप को पहले आपको काटता है देखे चाप को मैंने अच्छे से कट कर लिया है मैरिनेशन में अब मैं चाप उतना ही इसका फ्लेवर और टेस्ट इन्हांस होगा देखे एक घंटे से लगबग थोड़ा उपर ही हो गया है और हमारी जू मैरिनेशन इसको भी काफी समय हो गया है और चाप ने बहुत अच्छे से सारी मैरिनेशन को अब्जर्ब कर लिया क्योंकि चूने में स्लाइस किया है सबसे पहले यह डालेंगे अगर आपके पास शिम्ला मिर्च है तो आप भी लगा सकते हैं उससे भी एक अच्छा सा फ्लेवर आजाता है बीच में जब हम चाप खाएंगे तो अब हम इसे तंदूर हमारे पास है नहीं तो गैस पे हम इसे थोड़ा सा चार्ड करेंगे बनलब इसके ऊपर थोड़े जले जले से निशान आएंगे उतना हमें इसे मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा पकाना है देखिए मैंने फ्लेम को ओन कर लिया और एक प्लेट आप नीचे पार करेंगे गुमा गुमा के ताकि इस पे इस तरह की स्पोर्ट जो है हर जगा अपियर हो जाएं तो पियर होगे अब दो मिनिट के लिए अप लेम बंद करेंगे और आपके पास मेल्टिद बटर होना चाहिए आप मेल्टिद बटर को अच्छे से इस पे पोर करेंगे इस तरह के इस तरह के बस पोर करने के बाद हम फिर से फ्लेम के आउन करेंगे और थोड़ी देर इसे फिर से ऐसे ही पकाएंगे कि अ तो देखिए यह होगे तयार अब चलते हैं लास्ट प्रोसेस में अभी जो प्लेट मेने नीचे रखी थी वही ले लिए अब हम चाप को पहले तो इनसे निकाल लेंगे अब इसमें आड़ करेंगे कम से कम दोसी तीन चोटे चम्मच बटर में इस्तमाल कर रही हूँ उसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे फ्रेश क्रीम अब इसमें डालूँगी मैं थोड़ इसे कटे हुए प्याच जो इस तरह से मेरे रिंग्स में काटे हुए है और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि आप चाहें तो इस वक्त धरा धनिया भीस में डाल सकते हैं कटी हुई मिर्च भी डाल सकते हैं जित्मा तीखा बसंद करते हैं आप बाद में भीस में आड़ कर सकते हैं तो यह देखिए आप हम इसे करेंगे सर्फ देखिए हमारी चाप अफगानी बहुत ही आराम से घर पे बन के तयार है मानती हो इसका प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है पर इतना डिफिकल्ट नहीं है अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा आप एक बार इसे जरूर ट्राइ करेगा तो अगर आप वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो थैंक्स तो वाचिंग और अब मैं चल्दी मिलूँगे एक नहीं और रिफ्रेशिंग वीडियो के साथ अपके के लिए टेक केर बाबाई